Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ बच्चों की सर्दी, खांसी, ज़ुकाम के बारे में, क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है और ऐसे टाइम पे बहुत सारे बच्चों को सर्दी खांसी लगी रहती है और ज़रा से में उनको सर्दी खांसी जकड़न हो जाती है। तो आज मैं एक बहुत ही अच्छे तेल के बारे में बताने वाली हूँ जो आप अपने घर पे बहुत आसानी से बना सकती हैं और इस तेल की मसाज आप पूरे सर्दियों अपने बच्चे को करेंगी तो आपके बच्चे को सर्दी नहीं होगी और आपका बच्चा सर्दी जकड़न से बचा रहेगा और बहुत सारे फ़ायदे भी उसको पहुँचेंगे। तो चलिए इस तेल को कैसे बनाना है हम वो जान लेते हैं। इस तेल को बनाने के लिए सबसे पहले आपको दो कप सरसों का तेल लेना है। कोशिश करें सरसों का तेल बिल्कुल प्योर हो, तो आपको दो कप सरसों का तेल ले लेना है और इसमें 30 से 35 लहसुन की कलियां ले लेनी है और उसके बाद आपको लगभग तीन चम्मच भर भर के आपको ajwain लेनी है। अब आपको सरसों का तेल गैस पर रख देना है और इसके बाद इसमें लहसुन की कलियां डाल देनी है और इसमें ajwain भी डाल देनी है और आपको इसको धीमी आंच पे पकाना है, बहुत तेज़ आंच पे नहीं पकाना है, वरना तुरंत ही लहसुन जल जाएगा और उसमें जितने भी अच्छे गुण हैं वो सही तरीके से तेल में एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे, वो जल जाएंगे। तो इसलिए आपको इसको धीमी आंच पे पकाना है और तब तक पकाना है जब तक लहसुन पूरी तरह से ब्राउन ना हो जाए। तो धीमी आंच पे आपको थोड़ा टाइम लगेगा धीमी आंच पे पकाने में, लेकिन इसको धीमी आंच पे ही पकाइएगा। और जब लहसुन ब्राउन हो जाए तो उस टाइम पे आपको गैस को ऑफ़ कर देना है और जब ये तेल ठंडा हो जाए तो आप इसको छान के किसी भी कंटेनर में आप स्टोर कर लीजिए और इसको पूरी सर्दियों आप इसकी मसाज कर सकते हैं पूरी सर्दियों में। ऐसा करने से आपके बच्चे को सर्दी नहीं लगेगी। जैसे कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं, तो उन बच्चों के लिए तो ये तेल बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है अगर आप डेली मसाज करेंगी। इस बात का ध्यान रखिएगा कि बच्चे के सिर में या बच्चे के फेस पे इस तेल का यूज़ मत करिएगा। बच्चे के सिर पे आप जो पहले यूज़ कर रही थी ऑयल, वही वाला यूज़ कर सकती हैं और बाकी बच्चे की पूरी बॉडी में आप इस ऑयल का यूज़ कर सकती हैं। अगर आपके बच्चे को बहुत जल्दी जल्दी सर्दी होती है तो इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। और इस ऑयल का यूज़ आप सर्दियों में ही करिएगा, गर्मी के मौसम में मत करिएगा। गर्मी के मौसम में करने से बच्चे की स्किन में दाने वगैरह हो सकते हैं क्योंकि ये तेल गर्म होता है। और सर्दियों में करने से बच्चे को सर्दी नहीं लगेगी, बच्चे का जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो भी स्ट्रांग होगा। और एक बात और कि जब भी आप मसाज करना हो तो इस तेल को थोड़ा सा आप किसी भी बाउल में ले लें और उसको हल्का सा गुनगुना कर लें। गुनगुना करके अगर आप मसाज करती हैं तो इसका और ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसलिए पूरी सर्दी आप ये कोशिश करें कि जब भी बच्चे की मसाज करनी हो तो ऑयल को हल्का सा गुनगुना करके ही करें तो बहुत ही फ़ायदा होगा। गुनगुने तेल से अगर आप बच्चे की मसाज करेंगी तो बच्चे को बहुत अच्छा भी फील होगा और ये बच्चे के लिए बहुत अच्छा भी रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ कि इस ऑयल को आप ज़रूर बनाएंगे और अपने बच्चे को ज़रूर लगाएंगे, जिससे आपका बच्चा पूरी सर्दियाँ आराम से बिता लेगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करें।